Jai Hind दोस्तों, मैं निर्भय आपका एक बार फिर से टेक चैनल में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपने पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था पाइथन के अंदर आपके डेटा टाइप्स क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं और क्यों उनका आप यूज करते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पाइथन के नंबर्स के बारे में, या फिर आप बोलते हैं नंबर टाइप के डाटा टाइप्स के बारे में, जो कि आपके हैं int, float और complex. ये तीन तरीके के आपके डेटा टाइप्स होते हैं नंबर्स के लिए जो आप यूज करते हैं पाइथन के अंदर, और उनका क्या यूज होता है, किस प्रकार से आप उनको लिख सकते हैं, और एक प्रोग्राम से भी हम समझने की कोशिश करेंगे। आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कहूंगा कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूं। सो दोस्तों, बिना कैसे बर्बादी के अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपके पास तीन प्रकार के नंबर डाटा टाइप्स होते हैं पाइथन के अंदर। पहला होता है आपका इंटीजर यानी कि int, दूसरा होता है आपका float या फिर आप उसे बोलते हैं फ्लोटिंग पॉइंट डेटा टाइप, तीसरा होता है आपका complex जो कि आपका एक इमेजिनरी टाइप का डाटा टाइप है। इंटीजर जो होता है वो आपका एक डेसिमल पॉइंट को नहीं यूज करता, यानी कि इंटीजर आपका एक ऐसा होल नंबर होता है जो कि आपका डेसिमल नंबर को नहीं यूज करता, यानी कि पॉइंट को यूज नहीं कर सकता है। तो इंटीजर में आप लिख सकते हैं फाइव या कोई भी एक नंबर, होल नंबर, साथ में वो नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, और उसकी रेंज जो है वो अनलिमिटेड हो सकती है। सो इंटीजर टाइप का डाटा टाइप आपको समझ में आया होगा। एक ऐसा डाटा टाइप जो होल नंबर होगा, नेगेटिव हो सकता है, पॉजिटिव हो सकता है, पर उसमें डेसिमल पॉइंट नहीं होगा। अगर हम बात करते हैं float टाइप की, तो float आपका एक फ्लोटिंग पॉइंट के लिए यूज होता है। फ्लोटिंग पॉइंट का मतलब हमारे यहाँ पर डेसिमल पॉइंट से है। एग्जाम्पल के लिए आप समझिए, आपके पास एक कांस्टेंट है 5.5, तो ये जो कांस्टेंट है वो आपका float टाइप का है। अगर आपके पास है 1.3.45, यह भी आपका एक float टाइप का आ, मतलब कांस्टेंट है। अब बात करते हैं हम complex की। जब हमारी complex की बात आती है तो हम यहाँ पर इमेजिनरी पार्ट की बात करते हैं। यहाँ पर इमेजिनरी के लिए एक वेरिएबल या फिर आप बोल सकते हैं एक सिंबल यूज होता है जिसको आप जे बोलते हैं। तो आप जब भी जे लगाएंगे कांस्टेंट के बाद तो वो आपका इमेजिनरी या फिर आप बोल सकते हैं complex टाइप का हो जाएगा। तो complex टाइप अगर आप लिखना चाहते हो तो आप लिखेंगे, सपोज चीजें आपके पास एक नंबर है फाइव, उसके बाद आपको जे लगाना पड़ेगा। जब आप जे लगा देंगे, जे आपका इमेजिनरी है और वो जब इमेजिनरी बन जाएगा फाइव जे, वो आपका complex टाइप कहलाएगा। तो तीन प्रकार के आपके ये नंबर होते हैं पाइथन के अंदर। float आपका एक साइंटिफिक नंबर का भी यूज करने के लिए यूज होता है। जब भी आप ई लिखते हैं तो उसका मतलब माना जाता है टेन की पावर, तो float में आप ई का भी यूज कर सकते हैं। ई और एम जो है मैंटिसा और एक्सपोनेंशियल फॉर्म, ये मैंने आपको पहले भी बताई थी। देखिए, आप एक टाइप से दूसरे टाइप में भी अपने वेरिएबल को या डाटा टाइप को कन्वर्ट कर सकते हैं using int method, float method और complex मेथड। क्योंकि अब मैं यहाँ पर मेथड बोल रहा हूं तो आपको int के बाद पैरेंथेसिस ओपन करना पड़ेगा, float के बाद आपको पैरेंथेसिस ओपन करना पड़ेगा, complex के बाद भी आपको पैरेंथेसिस ओपन करना पड़ेगा। इन पैरेंथेसिस के अंदर जिसको भी आप कन्वर्ट करना चाहते हैं उसको पास कर सकते हैं। अगर आप int टाइप के वेरिएबल को float में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप float parenthesis के बीच में int टाइप के वेरिएबल को पास कर सकते हैं। अगर आप एक float टाइप के वेरिएबल को int में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप int parenthesis के बीच में float टाइप के वेरिएबल का नाम को पास कर सकते हैं। अगर आप इंटीजर टाइप के एक वेरिएबल को complex में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप complex पैरेंथेसिस के बीच में एक इंटीजर टाइप के वेरिएबल को पास कर सकते हैं। तो ऐसे में वो जो आपका इंटीजर नंबर है वो complex टाइप का हो जाएगा। पर यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात यह है कि आप complex नंबर से इंटीजर या float नंबर में कन्वर्ट नहीं कर सकते, यानी कि आप इंटीजर से float में कन्वर्ट कर सकते हैं, float से इंटीजर कन्वर्ट कर सकते हैं, इंटीजर से complex या फिर float से complex कर सकते हैं, पर आप complex से इंटीजर या complex से float नहीं कर सकते। तो ये रूल आपको याद रखना पड़ेगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। aasha karta hun aapko वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो कृपया इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अगर अपने दोस्तों का भला चाहते हैं तो, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नए आए और मेरा भला चाहते हैं तो। अगर कोई प्रॉब्लम है, कुछ डाउट है, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कुछ ऐसी चीज़ जो शायद मैंने गलत बता दी हो, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, उसको सुधारेंगे हम। या फिर कोई नॉलेज या कुछ एक अच्छी चीज़ जो आपके पास आती है और आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप मुझे शेयर कर सकते हैं। Instagram पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप मेरे से बात कर सकते हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।